नमस्कार, वंदे मातरम। दोस्तों, स्वागत है आप सबका SainikPathshala में। आज के इस वीडियो में दो महत्वपूर्ण विषयों को लेकर आया हूं दोस्तों, जो सैनिकों और पूर्व सैनिकों से जुड़े हुए विषय हैं, जैसे आप बोर्ड पर देख पा रहे हैं। तो चलिए आगे बढ़ेंगे, इन विषयों के ऊपर बात करेंगे डिटेल्स में। तो इससे पहले कि आगे बढ़े, मेरा आप सबसे आग्रह है दोस्तों, SainikPathshala चैनल में अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए, आपसे जुड़ी हुई भरोसेमंद जानकारियों को पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले जैसे आप देख पा रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट का सैनिकों और पूर्व सैनिकों को जोर का झटका। जी हां दोस्तों, यह एक बेहद महत्वपूर्ण विषय है कि सुप्रीम कोर्ट ने पूर्व सैनिकों की याचिका को खारिज कर दिए और किस बात से जुड़ी हुई याचिका थी, आगे मैं आपको रिपोर्ट दिखाऊंगा और समझाऊंगा कि इससे आगे आने वाले दिनों में हमारे जीवन में भी किस तरीके से असर पड़ सकता है, जो सर्विस में है उनके जीवन में भी और जो सर्विस में नहीं है, रिटायर्ड हो चुके हैं, उनके जीवन में भी असर पड़ सकता है। जी हां, आगे समझिए इस चीज को। समय से पहले सैनिक कैसे बन सकते हैं पूर्व सैनिक, यह सवाल है माननीय सुप्रीम कोर्ट का कि अगर आप सर्विस में हैं तो सर्विस में रहते आपको हम पूर्व सैनिक कैसे माने। ऐसा ही एक विषय है जिसके ऊपर यह कड़ा सवाल माननीय सुप्रीम कोर्ट ने किया है दोस्तों। और सुनिए, अब आपकी नौकरी खतरे में है। जी हां दोस्तों, हम पूर्व सैनिक होने के बाद जो कोटा हमें मिलता है, जो केंद्र सरकार के या राज्य सरकार के नौकरियों में, उसमें कई सारे ऐसे सैनिक हैं जो सर्विस में रहते रहते अप्लाई करते हैं, एनओसी लेते हैं या अप्लाई करते हैं। वहां अप्लाई करने के बाद जब उनका अपॉइंटमेंट हो जाता है उसके बाद फिर वो डिस्चार्ज होके आते हैं। तो इसी से जुड़ा हुआ ये मामला है। एक रिपोर्ट आया है, न्यूज, अ, मीडिया के हवाले से ये रिपोर्ट आया है, उस रिपोर्ट को मैं आपको समझाता हूं, दिखाता हूं, चलिए उसको समझते हैं। दोस्तों जैसे आप ये देख पा रहे हैं, ये जो जानकारी, ये जो खबर निकल के आई है, जो कि सैनिकों और पूर्व सैनिकों के लिहाज से एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है दोस्तों, ये माननीय सुप्रीम कोर्ट से निकल के आई है। जैसे इसका हेडिंग आप देख पा रहे हैं, सेवारत कर्मियों को भविष्य की तारीख से पूर्व सैनिक नहीं माना जा सकता। सुप्रीम कोर्ट ने सरकारी नौकरी के लिए पूर्व सैनिकों की याचिका खारिज की। ये एक बहुत बड़ी जानकारी है, बहुत खबर, बड़ी खबर है जो कि हमारे जिंदगी में असर डाल सकती है, जो पूर्व सैनिक हैं या सैनिक हैं उन, उनकी जिंदगी में। देखिए जो जानकारी निकल के आई है इसमें क्या महत्वपूर्ण है, आप देख पा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में यह कहते हुए कि सशस्त्र बल के सेवारत कर्मियों को भावी तिथि से पूर्व सैनिक नहीं माना जा सकता है, उत्तर प्रदेश राज्य सेवा में ग्राम विकास अधिकारियों के रूप में नियुक्तियों के लिए तीन अपीलकर्ताओं के दावे को खारिज कर दिया है। अपीलकर्ताओं ने सशस्त्र बलों में सेवा करते हुए भी पूर्व सैनिकों के श्रेणी के तहत 2016 में यूपी अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा विज्ञापित ग्राम विकास अधिकारियों के पदों पर आवेदन किया था। हालांकि अपीलकर्ताओं को पद के लिए आवेदन की अंतिम तारीख 10 फरवरी 2016 के कुछ महीने बाद 2016 में ही सशस्त्र बलों से डिस्चार्ज किया गया था। आगे दोस्तों जो इसमें जानकारी दी गई है, देखिए अपीलकर्ताओं को नियुक्ति पत्र 2019 में जारी किए गए थे। हालाँकि बाद में उनकी नियुक्तियों को यूपी अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा दो आधारों पर अमान्य घोषित कर दिया गया। एक नंबर, वे आवेदन के समय पूर्व सैनिक नहीं थे। दूसरा, उनके पास अपेक्षित योग्यता नहीं थी। इलाहाबाद हाईकोर्ट द्वारा आयोग के फैसले में हस्तक्षेप करने से इनकार करने के बाद अपीलकर्ताओं ने सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया। जस्टिस विक्रमनाथ और जस्टिस अहसानुद्दीन अमानुल्लाह की खंडपीठ ने उस, उनकी अपील को खारिज करते हुए कानून की स्थापित स्थिति को दोहराया कि पात्रता पर मूल प्रश्न कट ऑफ तारीख के आधार पर निर्धारित किया जाता है। यानी कि बेहद महत्वपूर्ण है। दोस्तों, जो सैनिक होते हैं वो सर्विस के दौरान एनओसी लेते हैं या इस तरीके से कई ऐसे प्रावधानों के तहत वो जो है पहले ही सेवा में रहते ही सिविल के नौकरियों के लिए अप्लाई करते हैं, इंटरव्यू देते हैं और बाद में जब उनका अपॉइंटमेंट आ जाता है तब जाकर के सेना से डिस्चार्ज होने के बाद जाकर के ज्वाइन करते हैं। तो उसी तरीके का ये केस है। तो दोस्तों, आप सबने देखा ये एक बेहद गंभीर विषय है। अब इस पे दोबारा से रिव्यू की जरूरत है क्योंकि फौज में ऐसे सिचुएशंस आते हैं। तो दोस्तों चलिए अगली जानकारी की ओर। अगली जानकारी, क्या जब जनवरी 2024 में DA DR 50% के पार होगा तो तुरंत बेसिक में मर्ज होगा? दोस्तों अब जैसे ये पता चलने लग गया है कि हमारा जनवरी 2024 से डीए या डीआर में बढ़ोतरी होकर के 50% या उससे पार पहुँच जाएगा, ये लगभग 99% कंफर्म है, क्योंकि एआईसीपीआईएन के अभी तक जो आंकड़े आए हैं वो आंकड़े उसी ओर इशारा कर रहे हैं कि DA DR हमारा 50% पार हो जाएगा। तो क्या जैसे ही DA DR 50% या उसके पार हो जाएगा तुरंत ही हमारा 50% BASIC PAY या BASIC PENSION में मर्ज हो जाएगा? क्योंकि कुछ एम्प्लॉइज या पेंशनर्स ये सोच के बैठे हैं कि हाँ 50% जैसे ही होगा वैसे ही वो ऑटोमेटिकली जो है BASIC PAY या BASIC PENSION में मर्ज हो जाएगा। इसको समझने की जरूरत है। दो चीजें हैं, एक तो 25% अलाउंसेस में बढ़ोतरी होनी है, एक 50% BASIC PAY या BASIC PENSION में मर्ज होना है। दोनों चीजों को मैं आपको समझाता हूँ कि क्या होने वाला है आगे जब बढ़ोतरी होकर 50% पहुंचेगा। सबसे पहला पॉइंट, सातवां वेतन आयोग क्या बोलता है? दोस्तों सातवां वेतन आयोग का जो रिकमेंडेशन है उस रिकमेंडेशन में यह बात है कि एक्रोइड फॉर्मूले से पेमेंट या पेंशन की बढ़ोतरी की जाए और जैसे ही हमारा DA DR 50% पहुँच जाता है एक्रोइड फॉर्मूला वही होता है कि उसको मर्ज किया जाए। ये तो सातवां पे कमीशन का रिकमेंडेशन है, ये पांचवा पे कमीशन का भी रिकमेंडेशन था और छठे पे कमीशन से पहले पहले मर्ज हुआ भी था, बिल्कुल हुआ था। तो क्या हमारा 50% पहुँचते ही फिर से मर्ज होगा? आगे समझते हैं दोस्तों। सबसे पहले समझिए, 25% चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस, एचआरए, इस तरीके के जो अलाउंसेस हैं उनमें बढ़ोतरी की तो गारंटी है। दोस्तों जैसे ही हमारा 50% DA DR पहुँच जाएगा, एचआरए, सीए जैसे जो अलाउंसेस हैं उनमें 25% बढ़ोतरी हो जाएगी, वो ऑटोमेटिकली होगी, उसके लिए कुछ किसी की अप्रूवल की जरूरत नहीं है, वो ऑटोमेटिकली 25% बढ़ोतरी हो जाएगी। यानी कि मान लीजिए अगर कोई मान लीजिए एचआरए अगर किसी को बीस हजार मिल रहा है तो उनका 25 परसेंट यानी कि और पांच हजार रुपए ऐड हो जाएगा और उनको पच्चीस हजार रुपए करके एचआरए मिलना शुरू हो जाएगा, ये कंफर्म्ड है। लेकिन क्या 50 परसेंट BASIC PENSION या BASIC PAY भी गारंटेड है? ये सवाल है दोस्तों, बिल्कुल नहीं है। सरकार अगर चाहेगी, सरकार अगर करेगी तभी जाकर के ये 50 परसेंट हमारा BASIC PAY या BASIC PENSION में MERGE होगा। तो आप ये सोच के ना बैठें कि जनवरी में जैसे ही 50 परसेंट DA DR हो जाएगा हमारा ऑटोमेटिकली वो MERGE हो जाएगा, नहीं होगा ऐसा। एक्रोइड फॉर्मूला तभी लागू होगा, वो रिकमेंडेशन है, सैंक्शन नहीं है पे कमीशन का। रिकमेंडेशन को अगर सरकार लागू करेगी तभी हो सकता है। तो इसके साथ जुड़ा हुआ और एक सवाल जिसके ऊपर बहुत सारे मीडिया से अभी खबरें भी चल रही हैं, जो आप ये स्क्रीनशॉट्स देख पा रहे हैं दोस्तों, इन स्क्रीनशॉट्स में आए दिन आठवें पे कमीशन के बारे में कोई जानकारी देता है, सरकार की तरफ से क्लैरिफिकेशन आया, या सरकार आठवां पे कमीशन बिठाने जा रही है, या इस दिन बिठाएगी आठवां पे कमीशन, इस तरीके के जो आप स्क्रीनशॉट देख पा रहे हैं इनमें इस तरीके की जानकारी दी जाती है, या आठवां पे कमीशन आएगा या आठवां पे कमीशन आएगा, क्योंकि पे कमीशन आठवां 2026 में ड्यू है, क्योंकि 2016 में हम, हमें सातवां मिला था तो आठवां 2026 में मिलना है। तो क्या आठवां पे कमीशन आएगा? मुझे लगता है दोस्तों कि या तो एक्रोइड फॉर्मूले से अगर बढ़ोतरी कर दी तो हो सकता है सरकार आठवां पे कमीशन की ओर ना जाए, या तो हो सकता है इस चुनाव से पहले पहले आठवां पे कमीशन का गठन हो जाए। गठन होना, उसका रिकमेंडेशन आकर के लागू होना अलग अलग चीजें हैं। गठन होना, गठन होने के बाद उनको काम करना है, फॉर्मूला बनाना है, कई सारी चीजें बनाना है। क्या 2.57 का फैक्टर लगेगा इस बार भी, या उससे ज्यादा का लगेगा, या कोई और फैक्टर लगाया जाएगा? ये सारी बातें जब पे कमीशन गठन होगा, जब पे कमीशन अपने चीजें जो है रिकमेंडेशन देगा, तभी पता चलेगा कि किस तरीके का होगा। और ये भी चांसेस हाँ हैं कि पे कमीशन का गठन हो जाए, लेकिन ये तभी पता चलेगा जब गवर्नमेंट की तरफ से कोई नोटिफिकेशन आएगा या गवर्नमेंट की तरफ से कोई ठोस जानकारी आएगी कि हाँ पे कमीशन बैठने जा रहा है या हाँ 50 परसेंट MERGE होने जा रहा है। जब तक गवर्नमेंट की तरफ से कुछ ठोस नहीं आएगा, आप अपने मन में ये बातें ना बिठा के बैठे कि 50 परसेंट होते ही हमारा MERGE हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों कई सारे सवाल आए थे, मैंने मेरे YouTube videos में भी जो कमेंट देखे वहां पर ये सवाल थे पेंशनर्स के कि क्या 50 परसेंट होते ही MERGE हो जाएगा। कुछ पेंशनर्स उसमें जवाब दे रहे हैं जी हाँ MERGE हो जाएगा। तो आप इस कॉन्सेप्ट को क्लियर करें, 25 परसेंट की बढ़ोतरी तो कंफर्म है, लेकिन 50 परसेंट MERGE होना जो है ये कंफर्म नहीं है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इन्हीं जानकारियों को लेकर आया था। आगे और कोई जानकारी दायक आपसे सरोकार रखने वाला विषय लेकर मैं फिर से हाजिर हो जाऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।